नमस्ते दोस्तों, मैं सुमन शर्मा आप सभी का स्वागत करती हूँ आपके अपने चैनल Suman Education hub में। आज इस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ कि आइटम कॉस्ट ट्रैकिंग वाले ऑप्शन को आपको कैसे इनेबल करना है टैली प्राइम में। अगर आप इस ऑप्शन पे काम करते हैं तो इस ऑप्शन पे वर्क करने के लिए इसमें सबसे पहले आपको टैली प्राइम में इस ऑप्शन को इनेबल करना होता है। कॉन्फ़िगरेशन करेंगे एंड इस ऑप्शन को इनेबल करेंगे, उसी के बाद इस ऑप्शन को आप यूज़ कर सकते हैं टैली प्राइम में। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं एंड देख लेते हैं कि टैली प्राइम में आपको आइटम कॉस्ट ट्रैकिंग वाले ऑप्शन को कैसे इनेबल करना है। तो सबसे पहले हम यहाँ पे क्या करेंगे, सबसे पहले आपको टैली प्राइम को ओपन कर लेना है एंड गेटवे ऑफ टैली से सबसे ऊपर में आपको कंपनी का ऑप्शन शो होगा, उस पर क्लिक करना है। Then आपको यहाँ पे फीचर्स एफ इलेवन का ऑप्शन शो हो रहा है, इस पर क्लिक कीजिए। उस पर क्लिक करते ही कुछ इस टाइप से आपको विंडो ओपन हो जाएगी। इन्वेंट्री के नीचे आपको यहाँ पे देखिए इनेबल कॉस्ट ट्रैकिंग, ये ऑप्शन नो है, इस ऑप्शन को आपको यस करना है एंड एल्ट ए प्रेस करके इस स्क्रीन को सेव कर लेना है। जैसे ही आप इस स्क्रीन को सेव कर लेंगे, कॉस्ट ट्रैकिंग वाला जो ऑप्शन है वो इनेबल हो चुका है। मैं आपको यहाँ पे शो करती हूँ। जब आप कोई आइटम क्रिएट करते हैं, गेटवे ऑफ टैली पे क्रिएट पे जाइए, स्टॉक आइटम पे जाइए। लेट सपोज़ आप यहाँ पे कोई भी आइटम क्रिएट करते हैं, अंडर मैंने प्राइमरी रखा है, यहाँ पे मैं जो यूनिट है पीसेस ले लेती हूँ। अब आप यहाँ पे नीचे देखेंगे इनेबल कॉस्ट ट्रैकिंग, ये ऑप्शन आपको अपीयर हो रहा है। पहले ये अपीयर नहीं हो रहा था, अब ये ऑप्शन अपीयर हो रहा है। It means ये जो कॉस्ट ट्रैकिंग वाला ऑप्शन है वो आपके टैली प्राइम में इनेबल हो चुका है एंड अब आप इसको यूज़ कर सकते हैं, अपने अकाउंटिंग के वर्क को कंटिन्यू कर सकते हैं कॉस्ट ट्रैकिंग वाले ऑप्शन को इनेबल करके। इस टाइप से आपको इनेबल कर लेना है। Thank you and keep watching my.